ऋणात्मक संख्या है, नेगेटिव नंबर्स। ऋण यानी घटाव, घटाव का चिन्ह लगी हुई संख्याएं शून्य से छोटी होती है, इन्हें ऋणात्मक संख्याएं कहते हैं। कहने का मतलब ये है कि ये देखिए पाँच है, पाँच के आगे घटाव का चिन्ह लगा हुआ है तो ये क्या है, ऋणात्मक संख्या। किसी भी संख्या के आगे अगर घटाव का चिन्ह लग जाए, जैसे यहाँ पर है पाँच सौ, इसके आगे अगर ये घटाव का चिन्ह लग गया तो ये क्या है, ऋणात्मक संख्या। ठीक है, अब देखिए जीरो, जीरो है ना जो, ये सबसे क्या है, बड़ा है। जीरो पाँच सौ से बड़ा है। एक चीज़ आप याद रखिएगा, ऋणात्मक संख्या जो है जीरो से हमेशा छोटी होती है। ठीक है, अब यहाँ देखिए एक है, एक के आगे घटाव का चिन्ह लगा हुआ है तो ये क्या है, ऋणात्मक संख्या। दो के आगे भी घटाव का चिन्ह लगा हुआ है तो ये भी क्या है, ऋणात्मक संख्या। तीन के आगे भी घटाव का चिन्ह लगा हुआ है तो ये भी क्या है, ऋणात्मक संख्या। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि माइनस सौ और जीरो ये दोनों में से बड़ा कौन है, तो आप कह दीजिएगा कि क्या है बड़ा, जीरो। ठीक है, धनात्मक संख्या पॉजिटिव नंबर्स, जिस संख्या के आगे प्लस यानी जोड़ का चिन्ह लगा हो या नहीं भी लगा हो तो उसे धनात्मक संख्याएं कहते हैं। जैसे में देखिए एक, एक के आगे प्लस का चिन्ह है, इसका मतलब ये क्या है, धनात्मक संख्या है संख्या। लेकिन इसके आगे नहीं लगा है तो आप इसे क्या कहिएगा, ऋणात्मक संख्या नहीं, इसको आप कहिएगा धनात्मक संख्या। परिभाषा में साफ साफ लिखा हुआ है कि जिस संख्या के आगे प्लस का चिन्ह लगा हो या नहीं भी लगा हो, अगर इसके आगे नहीं भी है तो आप इसको कहिएगा धनात्मक संख्या। ठीक है, अब यहाँ पर समझिए, इसके आगे कुछ भी नहीं है तो ये क्या है, धनात्मक संख्या। अब इसके आगे क्या है, प्लस का चिन्ह है, तो ये क्या हो गया, धनात्मक संख्या। अब इसके आगे कुछ भी नहीं है तो ये भी क्या है, धनात्मक संख्या है। इसके आगे घटाव का चिन्ह है, इसका मतलब ये क्या है, ऋणात्मक संख्या। ठीक है, तो कोई भी संख्या रहेगा, कोई भी संख्या रहेगा, यहाँ पर देखिए इसके अगर ये लग गया तो ये क्या है, ऋणात्मक संख्या। अगर यही संख्या को ऐसे लिख दिया जाए और इसके आगे कुछ भी नहीं है तो आप इसको क्या कहिएगा, धनात्मक संख्या। ठीक है, धनात्मक संख्या और ऋणात्मक संख्या ये अगर आ गया तो पूर्णांक आपको आसानी से आ जाएगा। पूर्णांक इंटीजर्स, धनात्मक संख्या और ऋणात्मक संख्या साथ ही जीरो यानी शून्य के समूह को पूर्णांक कहते हैं। कहने का मतलब ये है कि यहाँ से यहाँ जो भी है ये सब के सब क्या है, ऋणात्मक संख्या, और यहाँ से यहाँ जो भी है ये सब के सब क्या है, धनात्मक संख्या, और ये क्या है, जीरो। तो ऋणात्मक संख्या और धनात्मक संख्या साथ ही जीरो के समूह को पूर्णांक कहते हैं। आया कुछ समझ में? जी हाँ, कह रहा है कि ऋणात्मक संख्या और धनात्मक संख्या साथ ही जीरो के समूह को पूर्णांक कहते हैं। अब आपसे पूछ दिया जाए कि ऋणात्मक पूर्णांक किसे कहते हैं, तो भैया ये जो भी आपको दिख रहा है ना, ये सब के सब क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक। ऋणात्मक संख्या को ऋणात्मक पूर्णांक कह सकते हैं, धनात्मक संख्या को धनात्मक पूर्णांक कह सकते हैं। याद रखिएगा, आपसे पूछ दिया जाए कि जीरो क्या है, तो आप कहिएगा जीरो ना ही धनात्मक संख्या है ना ही ऋणात्मक संख्या है, सिर्फ क्या है, संख्या है। अगर ये पूछ दिया जाए कि जीरो धनात्मक पूर्णांक है कि ऋणात्मक पूर्णांक, तो आप कहिएगा कि जीरो ना ही धनात्मक पूर्णांक है और ना ही ऋणात्मक पूर्णांक है, ये सिर्फ क्या है, पूर्णांक है। ठीक है, और ये जितना भी है यहाँ माइनस में, ये सबसे बड़ा है जीरो, याद रखिएगा। ठीक है, तो पूर्णांक आपको आसानी से आ गया होगा। उदाहरण से आप समझ लीजिए, यहाँ पर देखिए ये है माइनस छः, अब ये क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक। ये क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक, ये है ऋणात्मक पूर्णांक। अब देखिए ऋणात्मक पूर्णांक को हम क्या बोल सकते हैं, rinatmak sankhya भी, याद रखिएगा मैंने आपको पीछे ही बताया है rinatmak sankhya। अब देखिए मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, अब ये बताइए ये क्या है, तो ये है धनात्मक संख्या, धनात्मक संख्या। और धनात्मक संख्या को हम क्या बोल सकते हैं, धनात्मक पूर्णांक भी, धनात्मक पूर्णांक। अब बताइए ये, ये, ये और ये, ये चारों में से सबसे बड़ा कौन है, तो ये चारों में से सबसे बड़ा होगा जीरो। क्यों? इसलिए हो रहा है बड़ा क्योंकि ये सबके आगे घटाव का चिन्ह लगा हुआ है, और घटाव का चिन्ह लगा हुआ है तो याद रखिएगा ये जीरो से छोटा ही होगा। ठीक है, तो ऋणात्मक पूर्णांक और धनात्मक पूर्णांक आसानी से आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।